हाई गाईज आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अब डिजिटल से वा पोर्टल से किसी का भी बिजली विल जमा कैसे कर सकते हैं अगर आप एक VLE हैं CSE संचालक है आपके लिए ये वीडियो बहुत ही जूस सबसे पहले दुस्तों आजाना है अपने किसी फिक क्रॉम प्राउजर को ओपन कर लेना है और यहां पर आपको टाइप करना है CSC जैसे सी टाइप करेंगे आप यह निचे आज आएगी CSC लोग इन फर्स्ट वाली ऑप्शन को यहां पर क्लिक करना है डिजिटल से वा पोर क्लिक कर देना है और यहां से आपके अगर ID पासबर्ण आपका सेब नहीं है तो आपको ID पासबर्ण भाएंगी मेरा त हैडिट स्प्राइप लोग Googled हो गया है और आपना ID पासबर्ण बालकि इसे लोगिन कर ले सबसे पहले आपको देख सकते हैं उपर हमें बहुत सब्सारे जाएंगे इसी में आपको सथे अप्स आपको क्लिक करना है क्लिक करेंगे electricity billers आपका जिस डिस्टिक का connection है आपको यहां से आपको select कर लेना है जैसे हमें जो अभी पे करना है नौर्थ भीहर पाउर डिस्ट्रीटर का है आप अपने कंट्री का select कर ले अपने हिसाब से bill inquiry का option में आपको मिल जाएगी CA number CA number का मतलब होता है consumer number आप अपने बील के सब्सक्राइब कर सकते हैं कोई भी मुवाइल नमबर आपको यहां से डाल कर देना है और यहां पे fix bill पे क्लिक करना है जैसे ही आप इसके क्लिक करेंगे bill pay के option पे यह आ जाएगी है customer का नेम और डिल डिटेल्स आपको यहां से साड़ी चीज आपको यहां से पता चल दाएगी किसके नाम से है यह connection आपको यहां से मिल जाएगा देख सकते हैं amount payable 100 रुपय का यह बिल है और इसी के नीचे हमको आना है इंटर इमाउंट यहां से देख सकते हैं मिनमम आप 10 रुपया पे कर सकते हैं आप उससे कम भी कर सकते हैं और उससे ज्यादा भी कर सकते हैं मिनमम आपको 10 रुपय से उपर की और करना है चलिए हम यहां से 110 रुपय का हम पे करने वाले हैं टाइप कर देंगे और नीचे आ अब डेक से ते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई